दोस्तों अगर आप fantom कॉइन को होल्ड करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस शॉर्ट वीडियो में fantom का जो चार्ट है उसको हम डीपली एनालाइज करने वाले हैं। यहाँ पर कुछ ऐसी इंडिकेशंस दिखाई दे रही हैं जो कि ये सजेस्ट कर रही हैं कि आने वाले टाइम में यहाँ पर हमें एक अच्छा खासा मूव देखने को मिल सकता है। वीडियो आपको पूरी देखनी है, यहाँ पर कुछ कंपैरिजन मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेंगे मार्केट की। बीटीसी के ऊपर हम एक नज़र मार लेते हैं क्योंकि काफ़ी टाइम से हमने इसके ऊपर बात नहीं की। इससे पहले जो मैंने आपको अपडेट दी थी उस टाइम बीटीसी की प्राइस 47, 48 के अराउंड चल रही थी। चीज़ों को जो है मैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखता हूँ। पिछली बार मैंने आपको कहा था कि अगर इसको यहाँ पर रिजेक्शन मिलती है तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक लेवल देखना है, 45K का लेवल। अभी के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे ही इसको 48,000 से रिजेक्शन मिली तो इसने जो सपोर्ट लिया है 45K के अराउंड इसने सपोर्ट लिया है और अभी पिछले 2-3 दिन से ये जो है 45, 46 के अराउंड चले जा रहा है। अगर इस लेवल को ये होल्ड कर लेता है, मतलब कि यहाँ से ये नीचे नहीं जाता, तो यहाँ पर हमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिलेगी। और इस ट्रायंगल का जो टारगेट है वो मैंने आपको बताया था कि 58,000 है। सो बीटीसी को लेकर ये छोटी सी अपडेट थी जो कि आपके साथ शेयर करनी थी। पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि जब ये रीटेस्ट करेगा तो यहाँ पर मैं पोजीशंस बनाऊंगा। मैंने यहाँ पर अच्छी खासी पोजीशंस बनाई हैं। जो जो कॉइन्स मैंने अक्यूमुलेट करने थे वो मैं अक्यूमुलेट कर चुका हूँ। अभी जो है मैं वेट कर रहा हूँ, देखूंगा कि अगर ये इसको ब्रेक करता है, 45 से नीचे आ जाता है तो मैं निकल जाऊंगा, लेकिन अगर ये इससे ऊपर रहता है तो मैं जो है मार्केट में इन रहूँगा और ये जो नेक्स्ट मूव आएगा इसमें से एक अच्छा खासा प्रॉफिट निकालूंगा। तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं fantom कॉइन की। तो ये जो है इसका डेली चार्ट है। यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट करनी है कि जब ये करेक्शन स्टार्ट हुई थी तो जब भी ये 21 EMA के अराउंड आता था, डेली चार्ट है ये, ठीक है, तो यहाँ से इसको रिजेक्शन मिलती थी, यहाँ पर भी रिजेक्शन मिली, यहाँ पर भी रिजेक्शन मिली। लेकिन इस बार क्या हुआ कि जब इसने 21 EMA को ब्रेक किया, ऊपर इसने कंसीडर किया एज अ सपोर्ट और अब जो है ये एक रैली लगाने के मूड में है। ये जो पॉइंट है इसका इनवैलिडेशन क्या है कि अगर ये 21 EMA से दोबारा नीचे आ जाता है तो मतलब कि ये जो लॉजिक थी हमारी वो वहीं पर एंड हो जाएगी। लेकिन जब तक ये 21 EMA से ऊपर है तब तक यहाँ पर बहुत अच्छे चांसेस हैं कि इसकी जो प्राइस है उसमें एक अच्छा खासा मूव हमें देखने को मिले। डिफरेंस जो है आप खुद ही देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर इसको रिजेक्शन मिली, यहाँ पर रिजेक्शन मिली, यहाँ पर इसको रिजेक्शन मिली, यहाँ पर इसको रिजेक्शन मिली। लेकिन इस बार क्या हुआ कि इसने 21 EMA को ब्रेक किया और यहाँ पर इसने होल्ड किया, 21 EMA को एज अ सपोर्ट कंसीडर किया और उसके बाद दोबारा से इसमें जो है प्राइस पंप आया। तो मतलब यह है कि इसकी जो डायरेक्शन है अभी तक के लिए ऐसा दिखाई दे रहा है कि चेंज हो चुका है और यहाँ पर हमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है। ये जो है इसका डेली चार्ट है। मैं जो है आपको 4 आवर चार्ट के ऊपर लेके जाना चाहता हूँ क्योंकि यहाँ पर भी कुछ चीज़ें मुझे आपको दिखानी है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट करनी है कि 21 EMA को ये कंसीडर कर रहा है as a support on 4 hour chart. आप यहाँ पर नोट करें कि जब भी ये ऊपर जाता है यहाँ पर इसको रिजेक्शन मिलती है तो यहाँ पर 21 EMA को आके ये सपोर्ट कंसीडर कर लेता है। यहाँ पर भी ऐसा हुआ, यहाँ पर भी ऐसा हुआ, यहाँ पर भी ऐसा हुआ। तो मतलब कि आपको इस पूरे चार्ट में ये दिखाई दे रहा है कि जब भी ऊपर से ये गिरता है तो 21 EMA के ऊपर ये सपोर्ट लेता है। ट्रेंड्स को जो है आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। तो अभी तक इसका क्या ट्रेंड चल रहा है कि ये जो है डेली चार्ट के ऊपर 21 EMA को होल्ड कर रहा है, 4 आवर चार्ट के ऊपर 21 EMA को होल्ड कर रहा है। जब तक ये इससे ऊपर है तो इसकी डायरेक्शन ऊपर रहेगी, लेकिन जब ये इसको ब्रेक करेगा तो फिर हमें दोबारा से री एनालाइज करना पड़ेगा। ये दो चार्ट तो मैंने आपको दिखा दिए। अब मैं आपको फाइनल चार्ट दिखाता हूँ जो कि इसका वीकली चार्ट है। वीकली चार्ट के ऊपर मैं आपको एक पैटर्न दिखाना चाहता हूँ जो कि इसी के चार्ट के ऊपर पहले बन चुका है। क्या हुआ, यहाँ पर हमें एक बहुत बड़ा मूव देखने को मिला, उसके बाद यहाँ पर हमें एक करेक्शन देखने को मिली, दोबारा से इसमें एक बहुत बड़ा पंप आ गया। इसका जो पिछला हाई था उससे ये ऊपर चला गया। लोगों को लगा कि अब ये यहाँ से बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगा, लेकिन उसी टाइम यहाँ पर एक बहुत बड़ी करेक्शन आ गई, तकरीबन 70 से 80% की यहाँ पर करेक्शन आ गई। और फिर जब यहाँ पर लोगों को लगा कि अब ये बहुत ज़्यादा नीचे जाने वाला है तो उसी टाइम इसमें एक बहुत बड़ा पंप आ गया। इसका जो पिछला हाई था उससे ये कहीं ज़्यादा ऊपर चला गया। यहाँ पर अगर आप नोट करेंगे तो 15 सेंट से ये जो है तकरीबन तीन डॉलर के अराउंड चला गया। अब इसी तरीके से मैं आपको कंपेयर करके दिखाना चाहता हूं कि आप जो है इस मूव को कंपेयर करें इस मूव के साथ। यहाँ पर हमें एक बड़ा पंप देखने को मिला था, यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा पंप देखने को मिला, उसके बाद यहाँ पर एक करेक्शन आई, यहाँ पर भी एक बहुत बड़ी करेक्शन आ गई, उसके बाद एकदम से एक बहुत बड़ा मूव आ गया, इसका जो पिछला हाई था उससे ऊपर चला गया। यहाँ पर भी बिल्कुल उसी तरीके से हुआ। यहाँ पर आप देखें कि इसका जो हाई है पिछले हाई से ऊपर जाके इसने क्लोज किया, मतलब कि एक श्योरिटी दे दी कि भाई यहाँ से एक बहुत ज़्यादा ऊपर प्राइस जाने वाली है, लेकिन उसी टाइम यहाँ पर एक करेक्शन आ गई और इसका जो पिछला लो था उससे भी नीचे चला गया। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि यहाँ पर इसने एक लो बनाया था, तो यहाँ पर जब दोबारा करेक्शन आई तो इसका जो पिछला लो था उससे नीचे चला गया और फिर एकदम से इसमें एक बहुत बड़ी रैली आ गई। कैंडलस्टिक पैटर्न्स की अगर आप बात करें तो यहाँ पर आप देखें कि जब इसने चलना स्टार्ट किया तो यहाँ पर ग्रीन पे ग्रीन कैंडल्स बनती चली गई। ये जो है वीकली कैंडल्स हैं, लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ नोट करें कि यहाँ पर एक भी रेड कैंडल नहीं बनी जब तक कि इसने अपना पिछला जो हाई था उसको क्रॉस नहीं किया। अभी के लिए तो यहाँ पर भी ऐसा ही दिख रहा है कि तीन ग्रीन कैंडल्स हमारे पास बन चुकी हैं और अब ये जो 21 EMA का इसका रेजिस्टेंस है इसको ये टेस्ट कर रहा है। अगर ये इसको ब्रेक करता है तो चांसेस यहाँ पर हैं कि ये जो है यहाँ से एक बहुत बड़ी रैली लगा दे। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको इसका डेली चार्ट भी एनालाइज करके दिखाया, 4 आवर चार्ट भी एनालाइज करके दिखाया, वीकली चार्ट भी एनालाइज करके दिखाया, सिंपल तरीके से एनालाइज करके दिखाया।
लेकिन याद रखिएगा कि ये जो पैटर्न्स हैं ज़रूरी नहीं है कि 100% उसी तरीके से प्ले करें। यहाँ पर अगर आप ट्रेड लेते हैं तो अपना जो रिस्क है उसको मैनेज कर लीजिएगा, अपना स्टॉप लॉस जो है डिसाइड करके रखिएगा। इनवैलिडेशन पॉइंट आपको पहले देखना होता है कि भाई किस सिचुएशन में मुझे यहाँ से निकल जाना है। जैसे मैंने आपको बताया था कि 4 आवर चार्ट के ऊपर अभी जो इसका ट्रेंड चल रहा है, यहाँ पर इनवैलिडेशन पॉइंट मेरा क्या है अगर मैं इसको ट्रेड करने जा रहा हूँ तो अगर मैं इसको 4 आवर चार्ट के ऊपर ट्रेड कर रहा हूँ तो मेरा जो है निकलने का पॉइंट बिल्कुल सिंपल है कि अगर इस लो से नीचे ये क्लोज करता है, 21 ई में से नीचे क्लोज करता है, तो मैं इसमें से निकल जाऊंगा। तो इन चीज़ों का आपको ख्याल करना होता है, आपको जो है अपनी ट्रेड को कैलकुलेट करना होता है कि आप कौन से टाइम फ्रेम के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। अगर डेली चार्ट के ऊपर आप ट्रेड कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको जो है देखना होगा कि आप जो है यहाँ से बाहर किस सिचुएशन में निकलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। लोग जो है बस ट्रेड ले लेते हैं, उनको पता नहीं होता कि भाई निकलना किस सिचुएशन में है। तो दोस्तों ये थी मेरी शॉर्ट वीडियो, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो काइंडली लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस Youtube Channel को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ एक और वीडियो में एक और ज़बरदस्त टॉपिक के साथ।